नमस्कार, आप देख रहे हैं Motivation with Meena. आज मैं GSVM Medical College में हूं, जहां पे MBBS First Year के स्टूडेंट्स का नया बैच शुरू हो रहा है। स्टूडेंट्स यहां आ चुके हैं। सारे स्टूडेंट वो हैं जो कि नीट क्वालिफाई करने के बाद काउंसलिंग में फाइनली उनका रिजल्ट, उनका एडमिशन यहां पर हो गया है। और अभी बस यहां पे ओरिएंटेशन प्रोग्राम शुरू होने वाला है, जहां पर, अ, कॉलेज के प्रिंसिपल, टीचर्स और लेक्चरर्स और जो प्रॉक्टर हैं वो स्टूडेंट्स को मैसेज देंगे और बताएंगे कि जो एमबीबीएस की पाँच साल की जर्नी है वो कैसे रहने वाली है, किस तरह की पढ़ाई होगी, डिसिप्लिन कितना इंपॉर्टेंट है और सीनियर्स का रिस्पेक्ट करना है, क्या मैसेज देंगे ये मैं आपको सुनाऊंगी। और आइए मैं, मैं आपको ले चलती हूँ ऑडिटोरियम में। और इसके बाद जो नए साल के स्टूडेंट्स हैं, जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं, मैं उनसे भी बात करूँगी कि ये जीएसवीएम में आने के बाद उन्हें कैसा लग रहा है। तमाम सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे अपने पेरेंट्स के साथ आए हुए हैं, अलग-अलग शहरों से आए हुए हैं, जो आज फाइनली यहाँ पर हॉस्टल में शिफ्ट हो जाएंगे और कल से यहाँ पर एमबीबीएस की क्लासेस शुरू हो रही हैं। आइए मैं आपको ले चलती हूँ ऑडिटोरियम में।
On behalf of Ganesh Shankar Vidyarthi Memorial Medical College, I welcome you all once again, studying in the Ganesh Shankar Vidyarthi Memorial Medical College. Eh? And once you pass out, then you are a gem. Gem. Okay, so we will <laughs> turn you, you are a gem, still you are a gem, you are a potential gem, and once you are pass out from GSVM Medical College, you will be tarnished as a gem. Okay, and, uh, अवगत करा दें कि सी बी, एन एम सी द्वारा हाल ही में गत दो वर्षों से 2019 बैच से एमबीबीएस के कुरिकुलम में कुछ मूलभूत, अ, चेंजेस किए हैं और उसमें, अ, ये हुआ है कि C B M E based curriculum अब हो गया है। आप लोग स्वतः ही अवगत होंगे। तो इसके, अ, चलते हम लोग सबसे पहले फाउंडेशन कोर्स होगा। फाउंडेशन कोर्स वैसे तो एक माह का, अ, निश्चित किया गया है एनएमसी द्वारा, परंतु अभी हम, अ, इस वर्ष क्योंकि आप लोगों का सेशन बहुत लेट है तो हम लोग एक हफ्ता इस सैटरडे तक आपका ओरिएंटेशन प्रोग्राम रहेगा, जिसके अंतर्गत आपको सभी क्लिनिकल डिपार्टमेंट्स और हॉस्पिटल और, अ, सारी सुविधाएं जो कॉलेज परिसर में है, हॉस्टल, लाइब्रेरी, स्पोर्ट्स, इससे अवगत कराया जाएगा। उसके पश्चात हम लोग नेक्स्ट मंडे से हमारा proper, uh, time table anatomy, physiology, biochemistry प्रारंभ हो जाएगा। फाउंडेशन कोर्स हम लोग सैटरडे को रन करेंगे और जो आपका शेड्यूल्ड प्रोग्राम है उसे एक घंटा पहले और एक घंटा बाद, मतलब आठ से नौ और चार से पाँच। तो इस तरह से आपका आठ से पाँच का टाइम टेबल रहेगा, जिसमें कि मॉर्निंग में आपका योगा एंड मेडिटेशन होगा और चार से पाँच में कंप्यूटर एंड इंग्लिश लैंग्वेज जो छात्र इच्छुक होंगे उनको किया जाएगा। और सैटरडे को हम लोग जैसे कि फाउंडेशन कोर्स के अंतर्गत आप लोगों को बता दें, फाउंडेशन कोर्स का जो हमारा पर्पस है वो पर्पस ये है कि यहाँ पे कई छात्र कई बैकग्राउंड से आए हैं, कोई कॉन्वेंट एजुकेटेड है, कोई गांव परिसर से आया है, कोई देश के किसी अन्य राज्य से आया है जो कि उत्तर प्रदेश की कल्चर से, कानपुर की कल्चर से उतना अवगत नहीं है और शायद उतना कंफर्टेबल ना हो। इस तरह से इस वक्त आप लोग डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पर हैं, तो इस तरह से जब होता है तो छात्रों के अंदर हॉस्टल में मन ही मन में, भले ही वो बाहर से शो करें चाहे ना करें, एक अंदर से उनके अंदर एक एंग्जाइटी होती है और वो अपने पेरेंट्स को मिस करते हैं और असुरक्षित महसूस करते हैं। तो इसी भावना के चलते ये इस उद्देश्य से फाउंडेशन कोर्स प्रारंभ किया गया कि हम लोग आप लोगों को सबको एक प्लेटफॉर्म पे लाके जब आप लोगों का आपस में एक दूसरे को जानते होंगे। अभी मैं अगर पूछूं तो फर्स्ट रो में बैठा हुआ बच्चा अपने बगल वाले का नाम शायद ना जानता हो और इधर छात्राएं भी एक दूसरे का नाम ना जानती हों, तो उस तरह से सब लोग आपस में जब वेल ओरिएंटेड हो जाते हैं तो पढ़ने में भी मज़ा आता है, आनंद आता है। और अभिभावकों को मैं कहना चाहूँगी कि आप लोगों को किसी भी चीज़ का फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, हम लोग हैं इनके गार्जियंस की तरह से। और बच्चों को भी कहना चाहूँगी कि यदि आपकी कभी कोई रैगिंग, कोई आपको किसी भी प्रकार की असुरक्षा महसूस होती है तो आप हमको, किसी भी विभागाध्यक्ष को, हमारे यूजी इंचार्ज डॉक्टर नीलिमा वर्मा है, हमारी vice principal madam doctor Richa Giri madam है, किसी को भी जाकर जिससे आपको लगे कि आप इनसे अपने दिल की बात कह सकते हैं, आप जाकर बोल सकते हैं और आपको बिल्कुल किसी भी तरह की असुरक्षा सुरक्षित फील करने की ज़रूरत नहीं है। We are guardians to you और we will take care of your every stress, so don't worry about anything. So so with this, in this orientation program, we will orient you to the different departments in the medical college. We will take you a visit to the hospital also in the medicine, surgery, orthopedics department, and we'll try, we will take you to the uh, PSC also. Uh, like even if it is a COVID, so we have uh, somewhat uh, restrictions, but uh, now, uh, now it's okay, it's not uh, that uh, transmissible. So we will take you to the uh, PSCs also, so that you are well oriented, that you are become doctor and you have your main chief concern should be a, a common man. It is a basic MBBS degree and you have to serve the society. So you should, uh, आपको अपनी जड़ों से जुड़ा रहना है, इसी के नाते आपको PSC और CSC का विजिट कराना है कि आप देखें कि कहाँ पर आपका समाज है प्रदेश का और आपको किस जनता को सर्व करना है। ठीक है। And I hope you are all happy. If you are happy, give a big hand.
Thank you so much. हमारे मध्य कई विभाग, विभागाध्यक्ष आ चुके हैं। I welcome our vice principal madam doctor Richa Giri madam. She is with us. She is HOD, uh, professor and dean, medicine department. Then we, we have with us HOD Pediatrics, Dr. Yashwant Rao, and he is proctor also. He is proctor of, of all the hostels. So अगर आपने कोई indiscipline किया तो आपकी तो खैर नहीं है। Then we, we have with us Dr. Neelima Verma, the UG in charge. You must have met her, uh, quite a many times in all these days. Then we have Dr. Lubna Khan. She is professor and head transfusion medicine. She looks after the blood bank and all the transfusion work. Then there is Dr. Seema Nigam, professor and head community medicine with us. With us. So I've already met, met Dr. Anand Narayan. इसके अलावा हमारे यहाँ पे यहाँ पर anatomy, physiology, biochemistry, doctor Anand Kumar, HOD medicine, HOD respiratory medicine with us, Dr. Anand Kumar. Hmm? So, please. Then there is Dr. Madhu Yadav, HOD microbiology with us. She is. Then there is Ganesh Kumar sir with us, Dr. Ganesh Shankar. He is faculty, uh, psychiatry medicine, psychiatry. तो अगर आपको कोई भी स्ट्रेस हो ना, किसी भी तरह की चिंता हो, कोई भी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम हो, फैमिली प्रॉब्लम हो, आप सर से मिल सकते हैं, ठीक है? वो आपका चुटकियों में उड़ा देंगे, ठीक है? <laughs> डॉक्टर जलज, आप, आपका उस एड्रेस सर।
सबसे पहले पैरा पी टू के समस्त नवागंतुक छात्रों को और उनके माता-पिता सबको बहुत बहुत बधाई कि इस एस्टीम्ड Medical College में उनके, उनका एडमिशन हुआ है, उनके बच्चों का एडमिशन हुआ है। और जैसा कि डॉक्टर सुनीति ने बताया कि ये कॉलेज 1956 से है, तो यहाँ के छात्र सब जगह छाए हुए हैं। डॉक्टर वत्स अभी एमसीआई के, अ, चेयरमैन रह चुके हैं, वो आए भी थे कॉलेज में हमारे, अ, पद पे रहते हुए। तो, अ, सभी छात्र बहुत मेहनत करें। और, अ, डॉक्टर ऋचा गिरी हमारी वाइस प्रिंसिपल बैठी हैं, doctor Yashwant, doctor Nilima, doctor Lubna हमारी स्टूडेंट हैं, और डॉक्टर सीमा, डॉक्टर डॉली और डॉक्टर मधु, सभी फैकल्टी जो हमारे सब सीनियर फैकल्टी बैठी है, डॉक्टर आतोष, डॉक्टर प्रीति और, अ, डॉक्टर आभा, सब लोग हमारे टीचर्स बैठे हैं। और आप समझ सकते हैं कि ये ऑडिटोरियम, इसमें हम लोग भी यहाँ पर पढ़े हैं और हमारा भी 1986 बैच था और डॉक्टर सुनीति भी हमारी यहीं की हैं। तो हम लोग इस हाइट पे, इस जगह पे आज पहुंच के खड़े हुए हैं। तो आपके छात्र जीवन में आप भी उन्नति करें, खूब मेहनत करें और आपका जो सपना था डॉक्टर बनने का वो अब पूरा होने जा रहा है। लेकिन यहाँ आने के बाद आपको ये देखना है कि आप डिसिप्लिन रहें, अनुशासन में रहें। प्रॉक्टर बैठे हैं हमारे यशवंत, बहुत सख्त हैं और आपने ज़रा सा भी स्ट्रेट लाइन से इधर उधर डाइवर्ट हुए तो आप पर एक्शन हो जाएगा। तो आप इंजॉय करिए, this place is for you, ये आपके लिए बनी है, आपके लिए है, लेकिन मेहनत बहुत चाहिए। आगे नीट पीजी एग्ज़ाम आपको पता है, अभी काउंसलिंग चल रही है, सेकंड काउंसलिंग शुरू हो चुकी है उसकी, एमएसएमडी में एंट्रेंस में बहुत टफ कंपटीशन है, उसके लिए पहले दिन से आपको मेहनत करनी है। और जब आप सारे सब्जेक्ट्स बहुत मेहनत से पढ़ेंगे तो I am sure कि जो आपके सपने हैं वो आप पूरा कर सकेंगे। लेकिन केवल सपना देखने से पूरा नहीं होता। हमारे पूर्व राष्ट्रपति जी डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम साहब ने इतनी अच्छी बात कही, उन्होंने कहा कि सपने तो सब देखते हैं, लेकिन सपना देखने के लिए उसके लिए मेहनत करना, जो डे ड्रीमिंग जिसे बोलते हैं, केवल उससे नहीं होता। सपने को पूरा करने के लिए आप क्या कर रहे हैं वो मैटर ज़्यादा करता है। तो आप सपना देखिए, लेकिन उसके लिए आप अपना कर्म कर्तव्य उसको आप पहले दिन से करिए। ऐसा कुछ नहीं है कि आप अगर आप केजीएमयू नहीं पहुंच पाए, मौलाना आज़ाद नहीं पहुंच पाए या एम्स नहीं पहुंच पाए तो आपने अभी कुछ नहीं किया। आप इस कॉलेज में पहुंचे हैं, यहाँ पहुंचना भी बहुत मुश्किल है। आप जानते हैं कितनी टफ काउंसलिंग है। इसके नीचे भी आज की डेट में 24-25 गवर्नमेंट Medical Colleges आ चुके हैं। तो यहाँ आपको जो एडमिशन मिला है उसके लिए आप बधाई के पात्र हैं। लेकिन यहाँ आने के बाद आपको बहुत अनुशासित रह के पढ़ाई करनी है, पहले दिन से पढ़ाई करनी है। एनाटमी बहुत टफ सब्जेक्ट है, डॉक्टर सुनीति जानती हैं इस बात को। हम लोग के टीचर्स हम लोग को बिल्कुल एनाटमी के लिए बहुत ज़्यादा पढ़ने के लिए प्रेरित करते थे। उस समय प्रोफेशनल डेढ़ साल का हुआ करता था और हमारे जो टीचर्स थे उनके टाइम में दो साल का हुआ करता था फर्स्ट प्रॉफ, जो फर्स्ट प्रोफेशनल एग्ज़ाम है। हम लोग के टाइम में डेढ़ साल हुआ, फिर हमारे पढ़ाते हुए ही वो एक साल का हो गया 1996 में, और तब से एक साल का चल रहा है। और अब आपका चूँकि बैच लेट हो चुका है तो वो दिसंबर में आपके, और दिसंबर एंड और जनवरी फर्स्ट वीक में आपके प्रोफेशनल एग्ज़ाम के लिए, तो सोचिए दस महीने में सारा कोर्स ख़त्म भी करना है, उसमें एग्ज़ाम भी होने हैं, तो आप समझिए कितना कम टाइम, 300 डेज़ में आपको तीन बड़े सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं और अपनी परफॉर्मेंस ऐसी करनी है आपको कि आप फर्स्ट अटेम्प्ट में पास हो जाएं।
फिफ्टी परसेंट पासिंग है, आपको पता है, कोई चॉइस इसमें होती नहीं एग्ज़ाम में। जो थ्योरी पार्ट आता है उसमें एक एक क्वेश्चन आपको दिया जाता है जो करने के लिए, वो सब करने होते हैं। शॉर्ट नोट की भी कोई चॉइस नहीं होती यहाँ फर्स्ट ईयर से लेके फाइनल ईयर तक, इवन एमडी एग्ज़ाम में भी कोई भी चॉइस नहीं आपको मिलती है। आपका जो अगर आता है तो आप कर पाते, नहीं आता तो नहीं कर पाते। तो इसलिए from page one to last page और सारे लेक्चर्स सब आपको अटेंड करना है। और सेल्फ स्टडी आपको जो अगर आपने अभी तक विकसित की है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं की तो और विकसित करें उस विधा को, क्योंकि सेल्फ स्टडी से ही आप सारा कोर्सेज और सब चीज़ ख़त्म कर पाएंगे। रही बात बाकी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ की, तो कॉलेज में स्पोर्ट्स बहुत उच्च स्तर के होते आए हैं और for the last so many years हम उस काम को देख रहे हैं। स्पोर्ट्स प्रेसिडेंट के रूप में प्रधानाचार्य जी ने हमसे इस बार भी रिक्वेस्ट की कि आप ही देखिए, तो हमने लास्ट ईयर देखा। तो स्पोर्ट्स में जो लोग बच्चे पार्टिसिपेट करना चाहते हैं वो अपने यहाँ पर खूब एक्सेल करें। एक्स्ट्रा करिकुलर में और भी जो हमारी तरंग की जो सोशियो कल्चरल प्रोग्राम होता है उसमें आप अपनी जो भी आपकी स्किल है उसको और डेवलप कर सकते हैं। तो वो सारी चीज़ें तो हैं, लेकिन पढ़ाई के साथ साथ पढ़ाई आपको बेस रखनी है अपनी, और उसके अलावा आपको जो भी करना है अनुशासित रह के वो आप करेंगे। इस कॉलेज में आने के बाद जब आपको वाइट कोट मिल गया, एप्रन मिल गया, that means you are budding doctor. अब आपको अपनी, अपने परिवार की और अपने जीएसवीएम की जो इज्जत है, जो डिग्निटी है, उसको मेंटेन करके चलना है। ये नहीं हो कि आप कानपुर सेंट्रल रेलवे स्टेशन पे हैं या दिल्ली रेलवे स्टेशन पे हैं और किसी ऐसी कृत्य में आपको पकड़ा जाए और पूछा जाए कि भाई कहाँ के छात्र हैं आप, कहाँ हैं, तो पता लगा जीएसवीएम। उससे अपना जो अल्मा मेटर है उसकी बड़ी बदनामी होती है। तो ये आपको हमेशा अब आज के बाद से याद रखना है कि first is yours, your family, and this is now our extended family. तो आपको अपनी गरिमा में रहना है और अपने आचरण से ये सिद्ध करना है कि आप जीएसवीएम के स्टूडेंट हैं। आप केरल चले जाइए, कर्नाटक चले जाइए, एंड पॉइंट ऑफ इंडिया चले जाइए या जम्मू कश्मीर चले जाइए, अगर आप कानपुर Medical College बोलेंगे, अगर वो थोड़ा सा भी मेडिकल से संबंधित है या थोड़ा सा भी ज्ञान रखता है वो आदमी, वो आपसे कहेगा जीएसवीएम। आपको कानपुर Medical College का नाम बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती, जीएसवीएम वो खुद ही कहता है जीएसवीएम। तो जैसे केजीएमयू है, केजीएमयू हम लोग के टाइम तक बिल्कुल पैरेलल था। अभी पिछले बीस साल में जब से वो यूनिवर्सिटी बना बहुत आगे निकल गया।
हम लोग भी प्रयासरत हैं अपने उसी मुकाम को, उसी चीज़ को पाने के लिए, कोशिश जारी है। लेकिन जो हमारे नीट पीजी में जो परफॉर्मेंस है वो आप पे डिपेंड करती है। आपको हर साल हम लोग ऐसे ही समझाते हैं, हर साल बच्चों को हम लोग यही चाहते हैं कि हमारे बच्चे अच्छा करें, लेकिन पता नहीं क्या है यहाँ आने के बाद आप थोड़ा सा रिलैक्स हो जाते हैं और उस रिलैक्सेशन में आपका नीट पीजी एंट्रेंस एग्ज़ाम आपके हाथ से कब खिसक जाता है आपको पता ही नहीं लगता है। अंबेडकर नगर, कन्नौज, जालौन, ये सब नए Medical College खुले हैं, वहाँ के बच्चे हमारे यहाँ एमडी करने आते हैं हम लोग के डिपार्टमेंट्स में। हम लोग पूछते हैं कि भाई कहाँ से पता लगा, जालौन से पास है एमबीबीएस, कन्नौज से पास है। क्यों? क्योंकि उनके मन में एक जील बची हुई है कि हमें जीएसवीएम से एमडी करनी है या केजीएमयू से एमएस करना है। आप यहाँ आके रिलैक्स हो गए कि भाई हम तो जीएसवीएम के हैं, ठीक है, तो वो चीज़ आप में नहीं आनी चाहिए। कैलसनेस जिसे बोलते हैं वो चीज़ नहीं आनी चाहिए। आपको पाँच घंटे, सात घंटे, छः घंटे जो आपकी परफॉर्मेंस आपको चाहिए उसके लिए आपको उतनी मेहनत करनी पड़ेगी। और पेरेंट्स से ये कहेंगे कि जैसा डॉक्टर सुनीति ने कहा कि आप ये पता करके रखें कि कब कॉलेज में छुट्टियां हैं, कब बच्चा आपका जो है वो ज़्यादा दिन तक घर पे तो नहीं रुका है, पता लगा छुट्टियां चार दिन की हैं और वो दस दिन से रुके हुए हैं। तो ये आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप इस चीज़ को देखें कि बच्चा कॉलेज में जा रहा है कि नहीं जा रहा है।
I will request our principal sir to give few words of blessing to you. Principal sir, please.
This is your first day and uh, more are yet to come. I think uh, strength of roughly 100 students. And I welcome as you are novices and entering this esteemed college, GSVM Medical College. And I also congratulate all the parents as well as the students because they have achieved a particular, particular height in their field. But this is just the entry. This is your first step that you have cleared. And I know that some of you might reshuffle in coming counseling, but the message will be same whether you will be in this college or in any other college. So consider us as your parents in this institute, because we'll be taking over as a parents here during your period of 5 years, coming 5 years, as well as your teachers, apart from your real, real parents. Now we are next to your parents here. So please consider us like your own family, because you are, we are considering you as our own family.
But as I still remember when I was selected in MBBS, my mother, she is, she is only 8 pass, but throughout my preparation, she, she stood along with my father closely to me. And whenever I used to sleep late at night while reading, she never pointed anything, just she used to give me a glass of milk and she used to encourage me that you are doing a very good work. So I still remember those days. And the day I got selected, I got information from a newspaper. I think probably that was in Indian Express or Times of India. And my mother, still she has the cutting of that day. So you, you can understand how proud your parents are and how proud you are. But this, remember one thing, this is the first step that you have taken. Now there are yet to come, there are more hurdles that you need to clear upon. अभी ये सारी शुरुआत है। अब आपका जो लाइफस्टाइल है, काम करने का तरीका, पढ़ने का तरीका, पढ़ने के सब्जेक्ट्स, सोच सब बदलनी होगी, क्योंकि आप लोग जो प्रिपरेशन के टाइम पे थे अब वो आप नहीं हैं, आप अलग हैं। ज़्यादातर बच्चे जो यहाँ पे आए एक बड़े प्योर मिशन के साथ में आए होंगे। जैसे मेरे को पूरी उम्मीद है कि you have come here to serve the humanity, to serve the nations, to the serve our country. But there is a something practical points that I would like to elaborate. Number one is that the purity you have right now, you'll have to maintain that purity, because by the end of the final year, your motives will change. Then right now, your motive is to serve the humanity. By, by the end of final year or by the end, end you finish your MD or MS, your, uh, motives will be different. You might be, you might become, uh, money oriented. You might become, uh, something, uh, like, uh, more, more oriented towards your, uh, personal benefits. So this is my humble request to, because this is, this should be your memorable day, because today you have joined, but we'll be, uh, taking up a function completely after all of other students join. But this is a day of introduction, so I am just, uh, creating a food for thought, that is, Kindly maintain your purity. Purity in the sense, जिस मोटिव के लिए आप यहाँ पे आए हैं, उपस्थित हुए हैं, उसी मोटिव को आप मेंटेन रखना, because this is the only profession in which the God has given you power to save the lives, which is which might be present in other professions like policing and lawyers and etc. But here, God has given you full rights. And here, the corruption is only will be introduced if you, you want to become, or you want to practice, you want to earn money, then corruption will be introduced from your side. You will be not be forced to do the corruption. Here you have option. Like in policing and other branches, you don't have option because there is so much pressure from your higher authorities. So many times you have to take the decisions which are not correct. But here in our profession, day in, day out, you are associated with the people who are suffering, people who are ill. They might be mentally ill, physically ill. So, but as you grow, your uh, sympathy towards the patient, it gradually vanishes down. Why it happens? Probably it's our fault. Probably you tend to become more materialistic. For instance, when I came here, uh, when I joined in MBBS way back in 1989 in Agra, my motive, motive was very pure. I wanted to serve the humanity. But by the time I finished up my MS, my motive became to get MCH and to earn more and more fame and to earn more and more money. Remember, money and fame will come automatically. Then I realized, by God's grace, in 2003 I got here, I came here as a lecturer, and since 17 and 18 years, I've learned one thing, that it's very easy to get carried away. आपके बहुत सारे बैचमेट होंगे जो पैसे वाले होंगे, बहुत सारे बैचमेट ऐसे होंगे जो बहुत गरीब होंगे, लेकिन जब आप अपने पीछे पलट करके देखेंगे तब आप इस बात को एहसास करेंगे कि आपने जो रास्ता, जो मोटिव आपने तय किया था, आज के दिन जो आपका मन है, क्या उतनी प्योरिटी आज भी 25, 30, 40, 45 साल बाद मेंटेन है कि नहीं? तो इस प्योरिटी को कैरी करना बहुत महत्वपूर्ण है, पहली बात। दूसरी बात, since we are here as a family, you just feel free.
In every aspect. आपके पर्सनल प्रॉब्लम, हेल्थ प्रॉब्लम्स और um, your family problems which you cannot share with anyone, you can, can, you can come and share with your teachers या आपके सीनियर से रिलेटेड प्रॉब्लम, बैचमेट से रिलेटेड प्रॉब्लम। व्हाट हैपन्स, पिछले कई समय से मैं ये देख रहा हूँ कि समहाउ uh, एक टीचर्स में स्टूडेंट्स में गैप रहता है, जिसकी वजह से अगर स्टूडेंट्स को कोई प्रॉब्लम होती है, दिक्कतें होती हैं, तो they don't share with the their teachers और अल्टीमेटली उसका रिजल्ट्स बड़े ख़राब होते हैं। फॉर इंस्टेंस, uh, जैसे uh, आपसे एक पहला बैच है ओ टू पैरा बैच, उसमें एक लड़के ने सीधा uh, दिल्ली में रिगार्डिंग रैगिंग उसने कंप्लेन किया। हालांकि रैगिंग जैसी कोई चीज़ थी नहीं, लेकिन शायद उसके सीनियर ने उसे थोड़ा ख़राब तरीके से बोला तो उसने ही reported there. He never talk to the proctor, he never talk to the wardens, he never talk to the principal, vice principal. तो स्ट्रेट फॉरवर्ड उसने दिल्ली एक मेल कर दिया। तो ये मेरी आपसे लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हम लोगों से संतुष्ट नहीं हो then you have all right to report everywhere, but don't bypass your teachers, don't bypass your uh, seniors, और try to make a harmony with your seniors. आज के ज़माने में रैगिंग सिर्फ नाम मात्र के लिए रह गई है और we we are totally a place which is totally a ragging free zone. हमारे यहाँ रैगिंग नाम की चीज़ कुछ नहीं है। और if somebody tries to do और misbehaves, we punish him. कोई भी आपका सीनियर होगा, will punish him accordingly and very strictly, very stringently. So लेकिन if I remember our times, I still remember the first day I joined in Agra, uh, our senior, they came in lecture theaters and they took all the boys to a place outside the campus premises of the hospital. And I still remember I received 70, 80 slaps, and after that I stopped counting the slaps. So वो ज़माने बदल गए, अब तो कोई ऊंची आवाज़ से बात भी नहीं करता। तो लेकिन this is my humble submission कि आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, डोंट फील कि आप लोग हमसे अलग हैं, अब हम ही आपका परिवार हैं, क्योंकि घर में तो पेरेंट्स देखेंगे, यहाँ पे हम लोग देखेंगे। तो आपकी जो निजी समस्याएं हैं और या आपको किसी सीनियर, जूनियर इत्यादि से कोई समस्या है, तो आप पहले अपने इमीडिएट टीचर को, क्लास टीचर को, एच ओ डीज़ को, प्रॉक्टर को, वार्डन्स को रिपोर्ट करिए। इनसे नहीं सॉल्व होता है तो हमारे पास में वाइस प्रिंसिपल हैं, doctor Richa Giri, she is very dynamic principal. Then myself principal, I am always open to you and to your parents. समय समय पे हमें कभी कभी बच्चे बच्चों के साथ में उनको पनिश भी करना पड़ता है जो गलत करते हैं। मुझे उम्मीद है ये पैरा बहुत अच्छा निकलेगा और मुझे इस पैरा से कभी शिकायत नहीं होगी, क्योंकि अब जैसे जैसे नए पैरा आ रहे हैं और डिसेंट और अच्छे आ रहे हैं। पिछले तीन चार पैरा जब से ये एनएमसी के रेगुलेशन लागू हुए हैं, और हम लोगों ने भी देखा कि काफ़ी हमारे टीचरों की मेहनत की वजह से, because when two in two way back in 2003 जब मैंने ज्वाइन किया था तो मेरे डिपार्टमेंट में there only two teachers, right now we have 18 teachers. तो गवर्नमेंट ने रिसोर्सेज, फैकल्टी, बाकी सब चीज़ें इंप्रूव की हैं। हाँ, आपको शिकायत हो सकती है हॉस्टल में रहने को लेकर के, हॉस्टल में सुविधाओं को लेकर के या कॉलेज में सुविधाओं को लेकर के, लेकिन हम लोग, because I have joined hardly eight months back, before that I was principal of Agra Medical College. So हम लोग धीरे धीरे इंप्रूव कर रहे हैं, हमारे टीचर्स मेहनत कर रहे हैं, हम बड़े डॉक्टर सुनीति ने बहुत मेहनत करके, डॉक्टर जिलाजी ने बहुत मेहनत करके आपका करिकुलम बनाया है। So my point number three, first I talked about your mission, second I talked about the problems you are going to face, then third I am talking about the facilities. Facilities थोड़ा सा हो सकता है कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े, क्योंकि अभी हम लोग प्रोसेस में हैं जो इतने साल 60-70 साल की जो प्रॉब्लम्स थी या जो असुविधाएं क्रिएटेड थी, क्योंकि एक लंबा समय बीता 1976 से लेकर के आ, 2005 तक, जिसमें एक भी Medical College की स्थापना नहीं हुई और 25 साल तक को एक भी टीचर की जो है कॉलेजेस में नहीं लिया गया। तो इस वजह से एक बड़ा सा गैप आ गया था और थोड़ा जो Medical College में डिटोरेशन हुआ। लेकिन पिछले दस पंद्रह सालों से काफ़ी सरकार का, खासकर कोरोना के बाद में सरकार का मेडिकल हेल्थ और मेडिकल एजुकेशन में जो फोकस है काफ़ी बढ़ गया है। तो जिसकी वजह से हम लोगों के पास में अब डे बाय डे नई सुविधाएं हो रही हैं। एक टाइम था जब मेडिकल कॉलेजेस वर लीडिंग, जैसे हम लोग लीडर्स हुआ करते थे, लेकिन अब प्राइवेट जो इंस्टीट्यूशंस हैं, प्राइवेट नर्सिंग होम्स हैं, यहाँ के teacher they are leading. Why? Because we lack the facilities. But right now the facilities are being revamped again. तो हम सब लोग दोबारा से कर रहे हैं, इसमें आप सब लोग का सहयोग चाहिए होगा। कोई दिक्कत है हमें बताइए, थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, लेकिन हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। आपके आने से पहले हमारे सारे टीचर्स ने, सारे वार्डन्स ने, सब लोगों ने मिल करके हॉस्टल्स के राउंड लिए, हमने कोशिश की। देखिए, आपको घर जैसी सुविधा तो नहीं मिल पाएगी, लेकिन आपको हमारे जैसे पेरेंट्स घर जैसे ही मिलेंगे। तो मेरे ख्याल से ये ज़्यादा बेहतर है सुविधाओं की तुलना में कि आपको एक फैमिली और बड़ी फैमिली मिल रही है आपके अपने पेरेंट्स के अलावा हम लोग के रूप में। तो प्लीज़ फील फ्री, थोड़ा सा आपको हमारे साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, थोड़ा सा हमारे साथ कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा, और हम पूरी कोशिश करेंगे आपको कभी कोई कष्ट या दुख ना होने पाए। आपके जो भी पाँच साल बड़ी खूबसूरती से बीते, लेकिन इसके साथ साथ में ये तो आपके टारगेट्स थे, इसके साथ में हमारे भी कुछ एक्सपेक्टेशंस हैं एज ए टीचर्स।
हम चाहते हैं आप सब अनुशासनबद्ध रहें। बहुत सारे सीनियर्स मिलेंगे, तीन कैटेगरी के सीनियर्स मिलेंगे आपको। पहली कैटेगरी है 20%, वो आपको बहुत मदद करेंगे, हर जगह आपके साथ खड़े रहेंगे, आपको सपोर्ट करेंगे। ऐसे मुश्किल से 20% होंगे जो पूरे फ-, अ, टिल फाइनल ईयर, यानी कि 5 साल तक और इंटर्नशिप तक आपके साथ कंधे से कंधा मिला के चलेंगे, आपको हेल्प करेंगे, लेकिन 20%। बाकी रेस्ट 60% will be average, बीच में होंगे। आप अगर उनसे कहेंगे तो आपकी मदद करेंगे, अ, या वो आपसे कोई बहुत ज़्यादा कंसर्न नहीं होंगे। लेकिन 20% बहुत बदमाश टाइप के भी मिलेंगे आपको, जो शायद पुराने संस्कारों की वजह से ठीक नहीं होते हैं। तो और कुछ ऐसे मिलेंगे जिनके खिलाफ हम कार्रवाई भी कर चुके हैं, थोड़े ढीठ टाइप के। हो सकता है वो आपके अंदर, अ, बुरी आदतें डालने की कोशिश करें, तो उनसे बच के रहना बहुत ज़रूरी है। ये हर कॉलेज में होता है, ऐसा नहीं कि खाली GSVM या इस कॉलेज में ही है, अ, और कॉलेज में ही है। तो, अ, हिंदुस्तान के हर कॉलेज में हर स्तर के बच्चे आपको मिलेंगे, गरीब से गरीब, अमीर से अमीर। तो लेकिन आपको एक संतुलन बनाए रखना है, ऐसे लोगों से आपको बचना है जो आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं या आपके जिनकी वजह से आपकी पढ़ाई और अनुशासन करने में आपको दिक्कतें आ सकती है। और अगर किसी से भी आपको कोई प्रॉब्लम हो तो हम लोग यहाँ पे हैं। हमारे जो नियम है बहुत कड़े हैं और हम लोग पहले तो वार्निंग देते हैं, उसके बाद हम लोग बहुत कठोर कार्रवाई करते हैं। तो अनुशासन का प्लीज़ बार बार आप लोगों से मेरा निवेदन है कि अनुशासन को बहुत, आप अगर अनुशासित रहेंगे तो ये मैं as a head of the institute आप लोगों से वादा करता हूँ, आप लोगों पे कभी कोई आंच नहीं आएगी। और जितने आपके पेरेंट्स आपको प्यार करते हैं या मम्मी पापा प्यार करते हैं, उससे ज़्यादा प्यार आप हमसे पाएंगे। लेकिन चूंकि मैं यही डिसिप्लिन मेरे घर में भी रहता है, अपने बच्चों के साथ भी मैं वही डिसिप्लिन अप्लाई करता हूँ जो आप लोग के साथ अप्लाई करता हूँ। तो इसलिए इस कॉलेज में आपको यहाँ का डेकोरम, डिसिप्लिन, सीनियर्स के प्रति रिस्पेक्ट और टीचर्स के प्रति रिस्पेक्ट, ये सदैव आपको बनाए रखनी है। बदले में आप जो हम लोग सदैव आपके लिए भी समर्पित हैं, इस कॉलेज के लिए समर्पित हैं। और याद रखिए, ये कॉलेज आपके ऊपर एक स्टैम्प की तरह है। आप जहां भी जाएंगे GSVM का लेबल आपका पीछा नहीं छोड़ेगा। तो इसलिए आप कुछ भी गलत करेंगे, आ, विद्यालय की छवि अगर धूमिल होगी तो याद रखिएगा वो आपके साथ सदैव चिपकी रहेगी। बीच में कई सारे ऐसे कॉलेज, मैंने बहुत सारे Medical College देखे, उसमें कुछ कुछ ऐसी घटनाएं हुई हर बैच में, अ, कि उससे कॉलेज की छवि को धक्का पड़ा लगा। तो मेरा ये आप लोगों से निवेदन है कि पिछले कुछ समय में हमारा जो एक, अ, 1989 की बात है जब मेरा सिलेक्शन हुआ था, मेरा कानपुर में आगरा दो जगह सिलेक्शन हुआ था। तो उस वक्त में, अ, I never thought, मैं चूँकि मैंने I took Agra, I never opted for Kanpur, क्योंकि कानपुर बड़ा Medical College था, लेकिन उस वक्त कानपुर Medical College की छवि कुछ अलग प्रकार की थी। उस समय से अभी तक बहुत चेंज हो गया और मुझे कभी नहीं पता था मैं जिस कॉलेज में नहीं जाऊंगा उसका एक दिन प्रिंसिपल बनना पड़ेगा। तो life is, you know, it's like a circle, आपको घूम के वहीं आना पड़ता है जहां से आपने शुरुआत की होती। कई सारे ऐसे टीचर थे जो आज प्रिंसिपल हैं, जो उस टाइम पे बहुत नोटोरियस थे। एक आध को मैं जानता हूँ, समय आने पे आप लोगों को पता लग जाएंगे, लेकिन आज वो ये डिसिप्लिन का पाठ पढ़ाते हैं। तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ, अगर आप हमारे साथ कंधे से कंधा मिला के चलेंगे तो हम जो GSVM Medical College को न केवल प्रदेश, पूरे पूरे देश में हम लोग एक नई श्रेणी पे ले जाएंगे, नई ऊंचाइयों पे ले जाएंगे। पिछले आठ महीने में हमारे टीचरों ने बहुत मेहनत की है। हम लोग स्मार्ट क्लासेस, स्मार्ट जो टीचिंग सिस्टम, उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं और जो सुविधाएं हैं उनको बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। और मुझे उम्मीद है अगले दो तीन साल में हमारा college state of the art college बन जाएगा। इन्हीं सब शब्दों के साथ मैंने काफ़ी समय ले लिया आप सब लोगों का। देर से आने के लिए माफ़ी चाहता हूँ क्योंकि मैं I was busy in operation because I am a surgeon also. तो मैंने कल ही बोल दिया था मैडम से, डॉक्टर जितने भी फर्स्ट ईयर के टीचर्स हैं, ऑर्गेनाइजर्स हैं, मैंने बोला था कि because I will be busy in the operation so I might take some time. तो इन्हीं शब्दों के साथ में मैं सारे जो फर्स्ट ईयर के बच्चे हैं जिन्हें ज्वाइन किया है, आप सब लोग का और आपके पेरेंट्स का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं। और मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि आप लोग खुश रहें और एक दिन इसी कॉलेज का आप लोग नाम बहुत ऊंचा करें। धन्यवाद। Thank you so much.
Now I will request Doctor Doctor Yashwant Rao for his address to you.
मुझे आपके साथ डिसिप्लिन को मेंटेन करके रखना होता है, इसलिए मेरा रोल बड़ा पुलिसिंग का रोल होता है। स्टूडेंट्स के लिए दो बात कहनी थी। एक तो जैसा कि प्रिंसिपल सर ने भी बताया था, डॉक्टर जलज सक्सेना ने बताया था, सुनीति पांडे मैडम ने बताया था, आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है हॉस्टल में या अपने सीनियर से, जैसा कि प्रिंसिपल सर ने बताया कि ट्वेंटी परसेंट बच्चे ऐसे होते हैं जो तमोगुण वाले होते हैं, उनको हम सुधार नहीं सकते। वो आपके हॉस्टल के बगल से गुजरेंगे, किसी का नाम लेके चलो मुर्गा बनो, ये करो, और आप डर जाते हैं। इतना कमज़ोर मत बनिए कि कोई बाहर से आपके हॉस्टल में घुसने की हिम्मत किसी की नहीं है। ये मेरा एश्योरेंस है। मेरा लुक भी आप जानते हो किसी नेता से मिलता होगा, बुलडोजर वाला लुक है मेरा, ऐसा ही हूँ मैं।
तो किसी भी सीनियर की इतनी हिम्मत नहीं है कि आपके हॉस्टल में घुस जाए, आपको परेशान कर दे। हाँ, बाहर से रात को बारह बजे चाय पी के आ रहा है, रमेश मुर्गा बन। अब आप क्या करते हैं, रात को इंटरनेट सब लोग चलाते हो, इतने कमज़ोर हो गए हो तुम लोग, ना तुम लोग फिजिकली स्ट्रांग हो ना मेंटली स्ट्रांग हो। रात को एनएमसी की साइड पे आपने कंप्लेन कर दी, हमारी रैगिंग हुई है। You know, आपकी उस छोटी सी कंप्लेन से पूरा कॉलेज रूटीन एक्टिविटी छोड़ के उस कंप्लेन को देखने में लगा रहता है, कौन कहा था, कब कहा था, कैसे कहा था, how can I find out कि रात को कौन सा सीनियर जहाँ पे इस कैंपस में हजार बच्चे हैं। अच्छा, उस नाम का लड़का न भी हो, उसको भी नहीं पता किसको बोला। राकेश, ऐसे नाम के लड़के बहुत होते हैं, राकेश मुर्गा बनो। अब तुमने कहा सर उन्होंने हमको कहा मुर्गा बनने के लिए। तो प्लीज़ अगर आपको कहीं पे किसी का चेहरा दिखता है तो everybody have smartphone, you make a video और you take the photograph, we will take the action. लेकिन हमारा कहना यह है कि एक बार क्या होता है, हर मीडिया वाले, हर पेपर वाले, हर न्यूज़ चैनल वाले इसका मजाक बनाते हैं, जीएसवीएम में हुई रैगिंग, अब हमारा सारा काम उस पर लग गया पूरा। तो आपको कोई भी प्रॉब्लम हुई, जैसा कि वाइस प्रिंसिपल मैम ने, सर ने, सबने बताया, प्लीज़ आप अपने वार्डन को, अभी आपकी सारी क्लासेस एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री की हो रही हैं, आप अपने एचओडीज़ को, आप अपने टीचर को बता सकते हैं। हम सबके नंबर हॉस्टल में हर जगह जगह पे कॉर्नर पे लगे हुए हैं। Any time you can call us, we will be there to help you, but don't put any message on the NMC site और द पुलिस साइट, सीएम योगी। ये आजकल हर आदमी ट्वीट करने लगा है, कुछ भी आ रहा है, ब्रश भी कर रहा है तब भी ट्वीट कर रहा है। तो ये सब चीज़ें मत करो, कुछ भी हो हमें बताओ, we will be there to help. या अगर आपको लगता है कि आपको यहाँ पे जस्टिस नहीं मिल रही है और we are not going to take care of you, या you go to the higher side. But हमें दुख होता है कि we are here to help you और आप जो है कहीं और जाके इधर उधर कर रहे हैं। आपके पिछले बैच में एक लड़के के बारे में बताऊं, ऐसे ही एड्रेस हमने तब भी किया था। वो लड़का, पेरेंट्स के लिए मैं ये बहुत स्पेशल मैसेज है पेरेंट्स के लिए भी, पता चला उसने शिकायत करी एनएमसी साइट पे, पता चला कि वही कल्प्रिट था। एक दिन रात को ग्यारह बजे हमने पकड़ लिया, रात को शराब वराब पी के आया था, उसके साथ में पाँच छः लड़के और थे, तो उसके साथ साथ उन छः लड़कों को हमने सस्पेंड कर दिया। तो एक बेसिकली जो ट्वेंटी परसेंट सर ने बताया ना, तमोगुण वाले जो कभी सुधरते नहीं हैं, लेकिन जो पाँच छः लड़के थे ना वो एवरेज वाले थे, वो बेचारे बस सात दिन चले गए दोस्ती में। डियर पेरेंट्स, आप अपने स्टूडेंट्स को, क्योंकि जब ये Medical College में आते हैं तो इनको लगता है कि या अब हम डॉक्टर बन गए, I am different. फिर वो जगह जगह जाके ना मतलब मेडिकल लैंग्वेज की बातें करेंगे और इधर उधर करेंगे, कभी सिगरेट फूकेंगे, कभी शराब फूकेंगे, कभी कुछ करेंगे, और इसको बड़ा अपना चार मानते हैं। प्रॉब्लम क्या होती है, एक बार अगर ये पकड़ में आ जाते हैं, और पकड़ में कैसे आते हैं, जितने भी आसपास के हैं इस तरह के चीज़ें, कहीं न कहीं से फ़ोन आ जाता है कि साहब आपके लड़के जो है यहाँ पे हैं। डॉक्टर लुबना मैम और गायनी की एचओडी मैम हमसे कहती है डॉक्टर साहब आप पकड़ कैसे लेते हैं? तो पता चला किसी रेस्टोरेंट में बैठे खा पी रहे हैं, शराब पी रहे हैं, वहाँ से फ़ोन आता है अरे सर आपके एक बच्चे यहाँ पे यहाँ हैं। अच्छा मैं कहता हूँ ठीक है जब निकले तो बता देना। जो गेट पे घुसे हमने वहीं पे पकड़ लिया उनको। पेरेंट्स के लिए एक मैसेज है, आपका बच्चा चाहे यहाँ पढ़े या अपग्रेड होके कहीं और पढ़े, शाम को छः से दस के बीच में मदर फादर दो बार तीन बार चार बार कॉल कर लें। आपको लगता है कि कुछ भी, क्योंकि तीन चार लड़कों को हमने ऐसे सुधारा है, गलत आदतों में पड़ गए थे, उनको पकड़ा गया, उनके पेरेंट्स को बताया गया, तो उन्होंने एक दो बार उनकी मम्मी ने फ़ोन किया, सर आज उसकी जीभ जो है लड़खड़ा रही थी, हम तुरंत हॉस्टल में पहुंच गए, देखा बात सही है। वो लड़का आज जो सबसे बिगड़ गया था, पूल से हट गया था, वो लड़का अब लाइन पे आ गया, वो पढ़ने में काफ़ी अच्छा हो गया है। तो हमारे साथ साथ पेरेंट्स, आपका बच्चा अगर सेलेक्ट हुआ है तो don't think कि वो बिल्कुल बड़ा डॉक्टर बन जाएगा, वो पूल से हट भी सकता है, गलत रास्ते पे भी जा सकता है। और सबसे अच्छा जो टाइम होता है ना, अच्छा टाइम या बुरा टाइम का है, ये छः से दस का टाइम होता है, जब ये लोग इधर उधर की एक्टिविटी में इंडल्ज होते हैं। तो बी केयरफुल। दूसरी बात, डियर जूनियर स्टूडेंट्स ऑफ पैरा पी टू, आप अपने सीनियर का रिस्पेक्ट करना सीखें। अभी आपको देखिए प्रिंसिपल सर हैं प्रोफेसर संजय काला, डॉक्टर ऋचा गिरी मैम उससे उनसे सीनियर है, इक्यासी बैच के हैं, वो नवासी बैच की हैं, लेकिन सर कभी ऋचा नहीं बोलते हैं, वो कभी इनको डॉक्टर संजय नहीं बोलती है। एक रिस्पेक्ट है जो Medical College का एक मोटो है, आप अपने सीनियर की रिस्पेक्ट करेंगे, आपको अच्छी बातें सिखाएंगे, अच्छे राहों पे ले जाएंगे। तो please respect your seniors and respect the rules of the hostel, rules of the college. Thank you, thank you for your bright future.
Now I'll request our UG in charge, Dr. Nilima Verma, to enlighten you about the MBBS program.
मैं आपको बहुत ही ब्रीफली आपको अब आपके MBBS course के बारे में एक ओवरव्यू देती हूँ। बाकी आपके जो डिटेल्स हैं वो जब आप जिस भी प्रोफेशनल में जाएंगे वहाँ के हेड्स आपको बताएंगे। मैं आपको जस्ट एक ब्रीफ ओवरव्यू दे रही हूँ। ये जो आपके MBBS course है, टोटल कोर्स ड्यूरेशन आपकी साढ़े चार साल की है। It is, it is divided into nine semesters and four professional years. तो जो आपका फर्स्ट प्रोफेशनल ईयर है, इसमें प्री क्लिनिकल फेज़ है ये आपका। इसमें आपके तीन सब्जेक्ट्स रहेंगे, एनाटमी, फिजियोलॉजी एंड बायोकेमिस्ट्री। इसमें जैसे मैडम ने आपको अभी बताया था कि एक महीने का आपका फाउंडेशन कोर्स रहता है जो नॉर्मली रहता है, लेकिन इस बार क्योंकि आप लोगों का सेशन लेट है तो उसको मर्ज कर दिया गया है नॉर्मल टीचिंग सेशंस में। तो वैसे जो, आ, हमारा कोर्स डिज़ाइन है that is one year one month का आपका foundation course, then thirteen months of teaching, twelve months of teaching, और उसके बाद आपका एक महीने में आपके एग्ज़ाम, रिजल्ट डिक्लेरेशन ये सब रहेगा।
लेकिन अभी आपको सुनीति मैडम ने बताया ही है कि अभी आपका वो जो फाउंडेशन कोर्स है उसको मर्ज करके इन्होंने सिर्फ सैटरडे सैटरडे उस प्रोग्राम को रखेंगे और नॉर्मल डेज में मंडे टू फ्राइडे आपकी टीचिंग चलेगी। फिर आपका जो सेकेंड ईयर शुरू होता है, सेकेंड प्रोफेशनल ईयर, इसमें आपके तीन सब्जेक्ट्स रहेंगे, पैथोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी एंड फार्माकोलॉजी। ये अगेन हमारा इलेवन मंथ्स का ड्यूरेशन रहेगा इसमें टीचिंग प्रोग्राम, और उसके बाद एक महीने आपका हम इसमें भी एक महीना डेडिकेटेड रहेगा for exams and result declaration. इसके बाद थर्ड प्रोफेशनल या पार्ट वन हम जिसे कहते हैं, फाइनल पार्ट वन, इसमें आपके चार सब्जेक्ट्स अब इस अब हो गए हैं, E N T, ophthalmics, S P M and forensic medicine. ये भी आपका ट्वेल्व मंथ्स का टीचिंग प्रोग्राम है with one dedicated month. Twelve months के अलावा एक महीना आपका रहेगा for examination and result declaration. Then उसके बाद M B B S first part के बाद, मतलब फाइनल पार्ट वन जिसे हम मिनी प्रॉफ कहते हैं या थर्ड ईयर जिसे हम कह रहे हैं, उसके बाद दो महीने का आपका इलेक्टिव पोस्टिंग्स का एक शेड्यूल रहेगा। वो इलेक्टिव पोस्टिंग्स आप लोगों को जब आप ये सेकेंड ईयर में जाते हैं, जब पास हो जाएंगे तब वो आपको ऑप्शन दिया जाएगा, तब आप उसमें से सेलेक्ट करके तब आ, ये इसके एंड में आपको इलेक्टिव पोस्टिंग्स का आपका दो महीने का शेड्यूल रहेगा, वो आप खुद चूज़ करेंगे, आपको उसके ऑप्शंस दिए जाएंगे। फिर उसके बाद आपका फाइनल ईयर शुरू होगा। फाइनल ईयर का कोर्स आपका थर्टीन मंथ्स टीचिंग प्रोग्राम है और इसमें आपके medicine, paediatrics, surgery, obs and gynaecology ये सारे रहेंगे। मेडिसिन और सर्जरी के साथ कुछ एलाइड सब्जेक्ट्स रहते हैं वो सब रहेंगे। सर्जरी के साथ आपका ऑर्थोपेडिक्स रहेगा। ये भी आपका ट्वेल्व मंथ्स का ड्यूरेशन का कोर्स रहेगा विद उसके, और हर हर ड्यूरेशन, हर टीचिंग प्रोग्राम के बाद फिर एक महीने का डेडिकेटेड आपका एग्ज़ाम और इसके लिए रिजल्ट डिक्लेरेशन के लिए पूरा इसमें डेडिकेटेड हमारा जो शेड्यूल है। तो ये टोटल ड्यूरेशन जो है आपकी ये हो जाती है साढ़े चार साल की। इसके साथ ही साथ एनएमसी ने अब जो फर्स्ट ईयर से ही आप लोगों के क्लिनिकल पोस्टिंग्स भी शुरू कर दी हैं और इस बार जो है अब जो आपके बैच के साथ स्टार्ट हो रहा है, अभी जो हमारी एनएमसी के साथ एक मीटिंग हुई थी उसमें उन्होंने हमको बताया है कि कुछ चेंजेस करे हैं, तो अभी आपके फर्स्ट ईयर से ही फैमिली अडॉप्शन प्रोग्राम एक शुरू कर रहे हैं एनएमसी। तो उस फैमिली अडॉप्शन प्रोग्राम में क्या है कि एक बैच को एक फैमिली, एक विलेज फैमिली उसमें अडॉप्ट करनी होगी और ये होगा हमारे एसपीएम डिपार्टमेंट के अंडर में, जिसमें मैडम हैं। आपको डिटेल्स तो मैडम बताएंगी, मैं आपको जस्ट एक ब्रीफ ओवरव्यू दे रही हूँ कि फैमिली अडॉप्शन प्रोग्राम में हर बैच को एक विलेज अडॉप्ट करना है और हर एक बच्चा, हर एक स्टूडेंट जो हमारा एमबीबीएस स्टूडेंट है वो पांच फैमिलीज़ को उसको दी जाएंगी, अडॉप्ट करेगा वो साढ़े चार साल उन फैमिलीज़ की पूरे उसमें जो जो भी उनको ऑप्शंस वो दिए जाएंगे, डायरेक्शंस, उन फैमिलीज़ को ले करके पूरा वो प्रोग्रेस करेगा, पूरा साढ़े चार साल उनको फॉलो करेगा और लॉग बुक्स वगैरह भी मेंटेन करी जाएंगी। और लॉग बुक्स आपकी हर डिपार्टमेंट में मेंटेन होंगी, हर सब्जेक्ट में मेंटेन होंगी और उसके अलग से नंबर होंगे, तो आप लोगों को बहुत ध्यान रखना है इन सब चीज़ों का। तो ये तो आपका कोर्स का ड्यूरेशन, कोर्स के बारे में मैंने आपको एक ब्रीफ ओवरव्यू दे दिया है। जैसे जैसे आप जहाँ जहाँ जिस जिस डिपार्टमेंट में जाएंगे वो आपको डिटेल्स बताएंगे। अभी आप फर्स्ट प्रॉफ में हैं तो आप हमारी जो कॉलेज की वेबसाइट है आप उस पर चेक करिएगा, आपका पूरा ईयर प्लानर उस पर अपलोडेड है, तो वो आप लोग अपने पास डाउनलोड कर लीजिए या उसका प्रिंट ले लीजिए और उसको देख लीजिए। आपका पूरा कंप्लीट शेड्यूल है पूरे साल भर का। और इसके साथ ही साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि अब जैसे कि ये है, अच्छा दूसरी चीज़ जो हमें एनएमसी की मीटिंग में बताई गई थी वो ये बताया गया था कि अब वो नेक्स्ट एग्ज़ाम शुरू कर रहे हैं। तो जो पहले आप लोगों को शायद एक आइडिया होगा कि नेशनल एग्जिट टेस्ट होगा, वो आप सबको शायद पता होगा कि जब फाइनल ईयर हो जाएगा तब होगा, लेकिन अभी जो हमें इन्फॉर्म किया गया है एनएमसी की तरफ से, तो उन्होंने नेक्स्ट एग्ज़ाम तीन लेवल्स में डिसाइड करे हैं। अभी उसका बहुत ही जल्दी उसकी नोटिफिकेशन आ जाएगी, तो मैं आपको जस्ट एक सिंपल सा बता देती हूँ कि जो आपका नेक्स्ट वन होगा वो आपके सेकेंड ईयर के बाद होगा। उसमें आपके प्री क्लिनिकल और नॉन क्लिनिकल, मतलब फर्स्ट ईयर, सॉरी पैरा क्लिनिकल और नॉन क्लिनिकल, मतलब कि फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का पूरा असेसमेंट होगा। और ये तीनों ही नेक्स्ट जो एग्जाम्स हैं वो एनएमसी कंडक्ट कराएगी। पहला नेक्स्ट जो होगा, नेक्स्ट वन, वो आपके सेकेंड ईयर कंप्लीट होने के बाद होगा और ये क्वालिफाइंग एग्ज़ाम होगा, इसकी स्कोरिंग ज़्यादा मैटर नहीं करेगी। फिर जो इसका सेकंड है that is next two, next two होगा आपका जब आपके फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स हैं, तो वो भी एनएमसी कराएगी। और ये आपका इसमें ध्यान रखिएगा, ये आपका स्कोरिंग एग्ज़ाम है, इसके स्कोर्स के बेसिस पे ही आपका जो पोस्ट ग्रेजुएशन है उसकी मेरिट बनेगी। ठीक है, इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट वन जो है वो क्वालिफाइंग एग्ज़ाम होगा, नेक्स्ट टू जो है वो स्कोरिंग एग्ज़ाम होगा। उसके बाद जब आपके नेक्स्ट टू कर लेंगे फाइनल ईयर के बाद, उसके बाद आपकी इंटर्नशिप स्टार्ट होगी। फिर एक साल की आपकी इंटर्नशिप होगी और उसके बाद इंटर्नशिप कंप्लीट होने के बाद आपका नेक्स्ट थ्री होगा, जिसमें कि आपने इंटर्नशिप में जो कुछ भी क्लिनिकल स्किल्स को एक्वायर किया है वो टेस्ट किया जाएगा। तो ये भी एक क्वालिफाइंग एग्ज़ाम है, इसका भी स्कोरिंग नहीं होगी, लेकिन ये क्वालिफाई करने के लिए आपके पीजी में एडमिशन के लिए दोनों तीनों एग्ज़ाम्स को क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। स्कोरिंग एग्ज़ाम आपका सिर्फ नेक्स्ट टू होगा, लेकिन आपको नेक्स्ट वन और नेक्स्ट थ्री अगर आप नहीं क्लियर करते हैं तो आपको पीजी में तब तक एडमिशन नहीं दिया जाएगा। आपको दो तीनों एग्ज़ाम्स को क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। इसमें से दो आपके क्वालिफाइंग एग्ज़ाम है, एक आपका स्कोरिंग एग्ज़ाम है।
इसके साथ ही साथ मैं एज ए टीचर आपको कुछ एडवाइस भी देना चाहती हूँ। मेरी सबसे पहली एडवाइस तो ये है कि आप लोग बहुत रेगुलर रहिए अपनी स्टडीज़ में। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया ही है कि हर कोर्स जो है, हर लेवल जो है आपका MBBS first, second, third and fourth, वो सब इतना कॉम्पैक्ट हो गया है। आ, सभी आपके ग्यारह ग्यारह महीने या बारह महीने की टीचिंग हो गई है, तो अब आपके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है वेस्ट करने का। तो प्लीज़ आप लोग अभी से ही इस चीज़ का ध्यान रखिए। अभी भी जो है आपका चौदह फरवरी से आपका शुरू हुआ है सेशन और इकतीस दिसंबर तक ही आपका टीचिंग प्रोग्राम है और हमको जनवरी में आपका एग्ज़ाम लेना है। तो इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखिए कि शुरू से ही बहुत ही रेगुलर रही है अपनी स्टडीज़ में भी और अपनी क्लासेस अटेंड करने में भी। आपका मैंने बता ही दिया है, आपका पूरा ईयर प्लानर हर साल, हर हर इसके लिए लेवल के लिए हर साल हमारी वेबसाइट पर रहेगा। अभी आपका डाल दिया गया है, आप डाउनलोड कर लीजिए, अपने पास रख लीजिए, समझ लीजिए उसको पूरा पढ़ करके देख लीजिए। इसके अलावा मैं ये भी कहना चाहूँगी कि कंसिस्टेंस कंसिस्टेंट रहिए अपनी स्टडीज़ में, क्योंकि मेरा ये मानना है कि इंटेलिजेंस से ज़्यादा कंसिस्टेंसी आपको लाइफ में हेल्प करती है। आप इंटेलिजेंट हैं ये तो आपने प्रूव कर ही दिया है, लेकिन कई बार जैसे कि अभी यशवंत सर ने भी कहा कि कई बार लोग भटक जाते हैं, बच्चे छः से दस वाले जो स्लॉट होता है उसमें थोड़ा सा डाइवर्ट हो जाते हैं। तो ज़रा आप लोग इन सब चीज़ों का ध्यान रखिए और फोकस्ड रहिए। और अब जबकि आप लोग अपने घर से अलग रहेंगे, दूर रहेंगे, तो आपकी ज़िम्मेदारी और भी बढ़ जाती है, चाहे वो लड़के हों चाहे वो लड़कियां हों। तो आप सबको अपना ध्यान अब खुद ही रखना है। अच्छा खाइए, अच्छी संगत रखिए, सबसे इम्पॉर्टेंट है। आप सब अच्छे हैं ही, लेकिन अच्छी संगत रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। वो संगत के बारे में अभी हमारे प्रॉक्टर सर ने बताया ही था, तो उसके डिटेल में तो मैं नहीं जाऊंगी। और जैसा प्रॉक्टर सर ने कहा था कि पेरेंट्स की भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, ऐसा नहीं है कि बच्चा सेलेक्ट हो गया तो बस उसको छोड़ दिया, नहीं, सिलेक्शन के बाद भी आपकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। बच्चे से कांस्टेंट आप टच में रहिए। और सारे ही बच्चे आ, मेरी तरफ से you you people are always welcome. कभी भी आप लोगों को मेरी ज़रूरत हो तो आप बिल्कुल मेरे पास आ सकते हैं। मेरा चैम्बर भी यहीं है, आप लोगों को धीरे धीरे पता ही चल जाएगा, आप वहाँ आ सकते हैं। मैं स्टूडेंट सेक्शन में भी अक्सर मिल जाती हूँ, वहाँ आ सकते हैं। और अगर किसी भी पेरेंट को मुझसे बात करनी है तो आप लोग फ़ोन नंबर ले लीजिएगा। मेरे ख्याल से मोस्ट ऑफ द पीपल सबके पास है मेरा फ़ोन नंबर, नहीं है तो पेरेंट्स भी प्लीज़ आप लोग ले लीजिएगा। और कभी भी कोई ज़रूरत हो तो everyone is welcome. With these words मैं अब अपनी बात को फिनिश करती हूँ। And many many congratulations and welcome to our family. Thank you so much.
Thank you ma'am. तो आपको MBBS में आपको किस तरह से प्रोफेशनल का डिस्ट्रीब्यूशन है अब आपको पता चल गया होगा। She is community medicine first prof का ही से ही शुरू हो जाता है, तो आपको
Uh, on Tuesdays and Saturdays, we have scheduled, uh, community medicine in our timetables. Or PSC and CSC visit, you will be meeting her.
Please sit down. So good morning everyone, respected principal sir, vice principal madam, all uh, HODs, faculties sitting over here and dear students. आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है GSVM Medical College, Ganesh Shankar Vidyarthi Memorial Medical College, जो कि एक बहुत प्रेस्टिजियस Medical College है, ना कि यूपी का बल्कि पूरे देश का एक प्रेस्टिजियस कॉलेज है। इसमें आपका बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत बधाई आपको। और आपके पेरेंट्स जो भी यहाँ पर बैठे हैं, पेरेंट्स कुछ कम दिखाई दे रहे हैं आज, एक दिन का समय जो छुट्टी का था वो निकल गया है और आप लोगों को काफ़ी सारे बच्चों को सेटल करके वो जा चुके हैं, लेकिन जो भी बैठे हैं सबको बहुत बहुत, आप लोग सब लोग बहुत बहुत बधाई के पात्र हैं। काफ़ी बातें हो गई हैं, तो मैं ये सिर्फ एक ये सबको कहती हूँ कि welcome to Ganeshian family. अब आप गणेशियन हो गए हैं और हमारा जो हम लोग काफ़ी सारे लोग हैं यहाँ पर जो टीचर्स बैठे हुए हैं, इसी कॉलेज के प्रोडक्ट हैं और यहाँ पर टीचर बने, बहुत सौभाग्य हमारा। और हम ये जो लेगेसी है आप लोगों को पास ऑन करेंगे थ्रू एकेडमिक्स जो भी हैं, और बहुत सारा जो कल्चरल चीज़ें होती हैं, जो एक कॉलेज का एक कल्चर है, वो हम आपको पास ऑन करेंगे। तो प्रिंसिपल साहब ने और मैडम ने, रिचा मैडम ने, सभी ने आपको काफ़ी अच्छा एड्रेस करा और काफ़ी सारी चीज़ें बताई। तो काफ़ी समय हो चुका है, तो मैं आपको बस अपनी तरफ से, अपनी फैकल्टी की तरफ से और सभी लोगों की तरफ से बहुत बहुत सक्सेस की विशेष देती हूँ कि आप फ्यूचर में बहुत अच्छा करें, हमारे कॉलेज को ऊंचाइयों पे पहुँचाएं और ख़ुद अपना नाम तो करेंगे ही रोशन, हमारे कॉलेज का भी नाम रोशन करें। एक और बात मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो हमारा सब्जेक्ट है कम्युनिटी मेडिसिन, ये पहले ही साल से स्टार्ट हो जाएगा और ये लगभग साढ़े तीन साल तक, जब तक आपका मिनी प्रॉफ का एग्ज़ाम नहीं हो जाएगा, ये तब तक चलेगा। तो ये सबसे, our subject is the largest subject. साढ़े तीन साल की पढ़ाई, सारे सब्जेक्ट आप एक साल पढ़ेंगे या मैक्सिमम डेढ़ साल पढ़ेंगे, हमारा साढ़े तीन साल का है। क्योंकि हमारा जो ये एनएमसी का अभी जो है कि आपको एक फैमिली मेडिकल ग्रेजुएट बनना है, तो आप उस तरह से आप लोगों को शिक्षा दी जाएगी कि किस तरह से आपको एक कम्युनिटी या फैमिली फिजिशियन में डेवलप करने के लिए पूरा ये प्रोसेस होगा साढ़े तीन साल का। तो इसमें बहुत सारा नई चीज़ आ गई है, जैसा बताया गया कि फैमिली एडॉप्शन प्लान प्रोग्राम हो गया है, जिसमें आप लोग फैमिलीज़ में जाएंगे, उनको अडॉप्ट करेंगे और ओवर थ्री एंड हाफ ईयर्स आप उनके साथ में रहेंगे, उनके पूरा जो है कल्चर को उसका ज्ञान लेंगे, फिर एनवायरनमेंट के बारे में जानेंगे, सोशियो कल्चरल जो चीज़ें होती हैं उनके बारे में जानेंगे। तो उस सबको कैसे हमको उसको हेल्थ से रिलेट करना है, हेल्थ एंड डिजीज़ से रिलेट करना है, ये सब आपको बताया जाएगा, जिससे कि आप जब साढ़े चार साल बाद यहाँ से निकलेंगे तो एक पूरे कंप्लीट फैमिली फिजिशियन की तरह निकलेंगे। तो आप लोगों को इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत शुभकामनाएं कि आप एक अच्छा डॉक्टर बने और हमारी कम्युनिटी को सर्व करें। Thank you so much.
Thank you, ma'am. With this, we are at the end of our program.